यूच्छ एंदर बताते हैं कि कंपनी को जो अब्जेक्टिव हैं objectives है, एक desire goal achieve करने के लिए, हम उन objectives को achieve कर रहे है या नहीं और खाली उन objectives को ही achieve नहीं करना effectively achieve करना है हम एक मिसाल ये बताते हैं आपको पानी तो सब पी लेते हैं पानी पीने का भी तरीका होता है, फिर number one point, present motives, present goals where we are at present time हमारे present motives क्या हैं, for achieving desire goals, how can we achieve our desire goals हम desire goals किस तरीके से achieve करेंगे, उसके भी steps होते हैं, उसका सबसे पहले step ये है, कि हमें present motive किलियर होना चाहिए, present goal हमें पता होना चाहिए, हमें अपने present objective effectively achieve करें, और achieve करने के बाद हम ये भी देखें, observation करें, analyzation करें, हम अभी stand ये present time में कहां पे हैं, ये ही नहीं कि achieve कर लिया, effectively achieve कर रहा है, जिसके ज्यादा से ज्यादा बेहतर और better results आएं, second point, based on present facts, ये depend करते हैं, facts and figures के उपर, ये नहीं कि आपने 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 काम कर ली है, या fact, ये कहलें के आपने पानी पीना है, पानी पीने के लिए आपको ग्लास में डालना पड़ेगा ना पानी, ये तो नहीं, आप पैर पे पानी डालना और प्यास की भुच गई आपकी, नहीं, तो जो उसके facts, figures, जो उसके principles होंगे, आपको वो apply करने पड़ करने के लिए multiple mission statements पनानी पड़ेंगी, और उन multiple mission statements को achieve करने के लिए आपको multiple different types of steps लेने पड़ेंगे, और mission statement time to time change भी होती रहती है, कभी आपका कोई motive होगा, कभी आपका कोई motive होगा, कभी आपका किसी अलग तरीके से काम करेंगे, फिर आप अलग activities करेंगे, and the fourth point, multiple missions can achieve one goal, और आपके multiple missions होंगे, जो आपको help करेंगे, कोई एक particular goal achieve करने में, and the last point, it's information to work present time, यह short term होती है, और यह information होती है, जो present time में ही आपके काम आती है, क्या आप presently किस तरीके से काम करेंगे, आप क्या काम करेंगे, आप क्या प्रोटक्ट बनाएंगे, या आप किस तरीके से उसको deliver करेंगे, आपकी present information होती है, और mission statement short term होती है, it's not a long term, I hope, आपको समझ आया होगा, कIESड़ी से काम, किस तरीके प्रोटको समस्तिय।